भागलपुर जिला के सजौर थाना क्षेत्र के हरनाथपुर बगीचा के समीप रविवार की सुबह एक ट्रैक्टर अनियंत्रित होकर पलट गया। इस हादसे में ट्रैक्टर चालक की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं मृतक की पहचान सजौर थाना क्षेत्र के हाजीपुर गांव निवासी नागेश्वर सिंह के 21 वर्षीय पुत्र घनश्याम कुमार के रूप में हुई है। जानकारी के अनुसार मृतक घनश्याम सुबह ईंट लेकर भाड़े में नाथनगर गया था। घर वापस लौटने के दौरान हरनाथपुर बगीचा के समीप ट्रैक्टर अनियंत्रित होकर पलट गया। घटना में घनश्याम कुमार गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसके बाद स्थानीय लोगों की मदद से घायल को आनन फानन में मायागंज अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं घटना की सूचना मिलते ही सजौर पुलिस मौके पर पहुंची और सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। इधर घनश्याम की मौत के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। परिजनों ने बताया कि घनश्याम कुमार घर का इकलौता कमाने वाला था। उसकी मौत से परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट गया है। परिजनों ने जिला प्रशासन से आर्थिक सहायता राशि उपलब्ध कराने की मांग की है।
गया था अपना रिलेशन में गिराने के लिए गया, वहाँ पर खाली करके लौटा, जब एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी पलटी हो गया।
कहाँ पे घटना हुआ था?
हरनाथपुर में।
हरनाथपुर में। कौन था आपका?
मेरा भाई था छोटा।
जो छोटा है, नाम क्या है उसका?
हाँ घनश्याम।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम वाल्मीकि प्रसाद सिंह।
भारत स्काउट एवं गाइड भागलपुर एवं Indian Red Cross Society Bhagalpur शाखा के संयुक्त तत्वाधान में विश्व स्वास्थ्य दिवस एवं मतदाता जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन स्काउट गाइड भवन परिसर में किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता भारत स्काउट और गाइड के जिला मुख्य आयुक्त मनोज कुमार सिंह ने की। कार्यक्रम का उद्घाटन जिला मुख्य आयुक्त Manoj Kumar Singh, Indian Red Cross Society Bhagalpur शाखा के अध्यक्ष अशोक जीवराज का, शहर के जाने माने चिकित्सक एवं उपाध्यक्ष Red Cross Society Bhagalpur doctor Ajay Kumar Singh, जिला कार्यकारिणी सदस्य Ghanshyam Kotriwal, Indian Red Cross Society भागलपुर के स्काउट गाइड के साथ साथ rover leader Abhishek Anand, rover Shivam, ranger Vidya Simran एवं कंचन ने भाग लिया। वहीं कार्यक्रम का समापन राष्ट्रगान से किया गया। भागलपुर मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र के मोहम्मदपुर चौक के समीप एक मिठाई दुकानदार के साथ मारपीट की घटना सामने आई है। पीड़ित दुकानदार का नाम रंजीत तांती बताया जा रहा है, जो मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र के महमदपुर गांव का रहने वाला है। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि शनिवार की रात मकान मालिक अरुण चौधरी ने दुकानदार रंजीत तांती से उधारी में सामान देने की बात कही, लेकिन दुकानदार ने सामान देने से इनकार कर दिया, जिसके बाद मकान मालिक ने दुकानदार के साथ गाली गलौज और मारपीट शुरू कर दी। दुकानदार का कहना है कि वह पिछले 12 वर्षों से रूम मालिक को एग्रीमेंट के हिसाब से हर माह किराया देता है, लेकिन रूम मालिक जितना सामान उधारी लेता है उसका पैसा नहीं देता है। जब दुकानदार ने उधारी का पैसा मांगा तो मकान मालिक ने उसे जाति सूचक गाली देते हुए उसके साथ मारपीट की। इधर घटना का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया है, जिसमें रूम मालिक दुकानदार के साथ मारपीट करते हुए दिखाई दे रहा है। वहीं घटना की सूचना मिलते ही मधुसूदनपुर थाना पुलिस मौके पर पहुंची और माहौल को शांत कराया। पुलिस ने आरोपी रूम मालिक अरुण चौधरी और उसके एक सहयोगी को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। फिलहाल दुकानदार रंजीत तांती को बेहतर इलाज के लिए मायागंज अस्पताल भागलपुर में भर्ती कराया गया है।
हम जो है अपना दुकान चलाते हैं और मेरा घर मोहम्मदपुर हुआ मसूदनपुर थाना।
कहाँ घर आपका कहाँ हुआ? कौन थाना? ठीक। मामला क्या हुआ?
मामला यही हुआ है कि हम अरुण चौधरी के मकान में किराए पे रहते हैं, दुकान चलाते हैं उसमें, जिसमें कि उसमें एग्रीमेंट हमसे करवाया है, इक्यानवे हज़ार रुपया नगद लिया है।
ठीक।
उसके बाद फिर जो है लगभग चौदह साल से हम रह रहे हैं उसके दुकान में। वो जो है हर रोज़ चार सौ पाँच सौ रुपया का बिल बनाता है हर रोज़। उसका कहना है कि जो हम खाते हैं तुम उधरिया हम लिखते जाओ, लिखते लिखते मंथली इकतीस सौ रुपया है, एग्रीमेंट में भी लिखा हुआ है इकतीस सौ रुपया महीना।
हाँ। मंथली कितना लेता है? फिर फिर लफड़ा बढ़ा कैसे?
लफड़ा बढ़ा इसलिए कि वो हर महीने जो है सात हज़ार आठ हज़ार किसी महीना नौ हज़ार खा लेता है।
हाँ।
उसके बाद भाड़ा अलग से मांगता है। जब हम बोलते हैं कि हम इतना नहीं दे पाएंगे, तो जो आपका भाड़ा होता है वो आप ले लीजिए और जो खाना है नगदा में खाइए, हम इतना इतना नहीं देंगे। उसका कहना होगा कि नहीं खिलाना होगा, नहीं खिलाओगे तो मार लगेगा। तो हम बोले नहीं मेरा हिसाब कर दीजिए, जो मेरा निकलता है वो दे दीजिए। हम हिसाब किए एक लाख दो लाख इकतालीस हज़ार रुपया एग्रीमेंट लगा के मेरा निकला, जो कि वो देने से इनकार कर दिया। उसके बाद फिर वो हमको बाप बेटा सब मिल करके मारना शुरू कर दिया।
घटना।
जगदीशपुर थाना परिसर में रविवार को ईद एवं रामनवमी को लेकर शांति समिति की बैठक आयोजित की गई। यह बैठक डीएसपी विधि व्यवस्था चंद्रभूषण के नेतृत्व में आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता थानाध्यक्ष गणेश कुमार ने किया। बैठक के दौरान निर्णय लिया गया कि ईद एवं रामनवमी पर्व शांति एवं सद्भावपूर्ण ढंग से मनाया जाएगा। इस दौरान अगर कोई भी असामाजिक तत्व शांति भंग करने का प्रयास करता है तो उस पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। बैठक में मौजूद थाना क्षेत्र के जनप्रतिनिधि एवं गणमान्य लोगों से भी प्रशासन की ओर से अपील किया गया कि अगर कोई भी असामाजिक तत्व शांति भंग करने का प्रयास करता है तो इसकी तत्काल सूचना पुलिस प्रशासन को दें। इस दौरान विधायक प्रतिनिधि राबिया खातून सहित कई लोगों ने प्रशासन से मांग किया कि ईद के दिन भागलपुर दुमका मुख्य मार्ग पर ट्रक का परिचालन रात्रि 10 बजे के बाद किया जाए, जिससे कि पर्व मनाने एवं नमाज अदा करने में लोगों को परेशानी न हो।
मौके पर मुखिया मुकेश मंडल, रंजीत कुमार, पंचायत समिति सदस्य सेनापति राय, सरपंच सुनील कुमार यादव, मोहम्मद जर्रार, मोहम्मद फरहान, दीप नारायण पंडित, अशोक सिंह सहित दर्जनों लोग मौजूद थे।
अगर आप अपने बच्चों की हकलाहट, तुतलाहट या मूक बधिरता को लेकर चिंतित हैं या बढ़ती उम्र के साथ बहरेपन की समस्या से परेशान, तो चिंता छोड़िए, क्योंकि अब भागलपुर में आ गया है इन सब का समाधान। Nirala speech and hearing clinic. Audiology, speech therapy के साथ साथ विश्व स्तरीय best digital hearing aid with rechargeable and Bluetooth facility. तो आज ही सुनने की जांच कराएं तथा सुनने की मशीन लगवाएं। Nirala speech and hearing clinic. हमारा पता है बड़ी पोस्ट ऑफिस के सामने, मेट्रो मिर्ची रेस्टोरेंट तथा सेंट्रल बैंक वाले रोड में, Bhagalpur. Mobile seven zero five zero one nine double three four one. हमारी दो और भी शाखाएं हैं, पूर्णिया में Panchvati complex, Bihar talkies road, line Bazar, Purnia और अररिया में टाउन हॉल के सामने वाले मिर्जा गालिब रोड में एबी मेडिकल के समीप।
भागलपुर सुल्तानगंज थाना परिसर में रविवार को ईद एवं रामनवमी को लेकर शांति समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता थानाध्यक्ष प्रियरंजन ने की। बैठक में मुख्य अतिथि के रूप में डीएसपी चंद्रभूषण, नगर सभापति राजकुमार गुड्डू, पंचायती राज पदाधिकारी नीलिमा कुमारी मौजूद रही। बैठक में सामाजिक राजनीतिक संगठन एवं मुस्लिम समुदाय के बीच मुख्य अतिथि एवं थानाध्यक्ष के द्वारा शांति एवं सौहार्दपूर्ण वातावरण में ईद एवं रामनवमी त्यौहार मनाने की अपील की गई। इस दौरान डीएसपी चंद्रभूषण ने मीडिया को बताया कि आचार संहिता को देखते हुए सभी लोग शांति और सद्भाव के साथ ईद एवं रामनवमी पर्व आपस में मिलजुल कर मनाए। मौके पर काफी संख्या में लोग मौजूद रहे।
आज शांति समिति का बैठक यहाँ सुल्तानगंज में किया गया। सारे जनप्रतिनिधि लोग और समाज के जो भी गणमान्य लोग हैं सब लोग यहाँ पे सम्मिलित हुए हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से पहले भी मनाया गया है। उम्मीद है कि इस बार भी बहुत ही अच्छे तरीके से मनाया जाएगा। इस बार आचार संहिता जो हमारा लगा हुआ है तो सब लोग जो है थोड़ा एहतियात बरतें।
भागलपुर जिला अंतर्गत शाहकुंड प्रखंड के गोबराय पंचायत गोबराय गांव में जन वितरण प्रणाली दुकानदार की मनमानी सामने आई है। दुकानदार विष्णुदेव तिवारी ने लाभार्थियों को दिए जाने वाले पाँच किलो राशन में से एक किलो की कटौती कर दी है, जिससे नाराज लाभार्थियों ने दुकानदार का video बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। video में दुकानदार साफ-साफ कह रहा है कि अगर वह एक किलो राशन नहीं काटेगा तो उसके घर परिवार का क्या होगा। वहीं मामले की जानकारी मिलने के बाद शाहकुंड प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी ने जांच के आदेश दिए हैं। उन्होंने कहा कि अगर दुकानदार की मनमानी साबित होती है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। लाभार्थियों का कहना है कि दुकानदार लंबे समय से राशन कम देता है और अधिक पैसे वसूलता है, जिसकी शिकायत video से भी की गई थी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई।
जब हमें सबको दैये देबै एको किलो नहीं काटबै तऽ हमें कहाँ से करबै? कहाँ से चलतै हमरा? हमरो बाल बच्चा छै ने धंधा छै हमरो बाल बच्चा छै महीना दिन हमरो चलै छै कहाँ से चलतै?
तब कि एक किलो काटबे करबो?
हाँ एक किलो कटतौ आ जँ नहीं काटो मान ले लूनू हमरा तोरा मना नहीं करै छियै।
अच्छा।